om shanti. आज 18 दिसंबर 2023 मीठे प्यारे बाबा के साकार मुरली के मुख्य पॉइंट्स। फर्स्ट पॉइंट है, बाबा कहते मीठे बच्चे, आत्मा और परमात्मा का मिलन ही सच्चा सच्चा संगम अथवा कुंभ है। इसी मिलन से तुम पावन बनते हो। यादगार में फिर वो मेला मनाते हैं। कितनी सुंदर बात बाबा ने सिखाई है ना। अभी भी लेटेस्ट बाबा का मिलन था पंद्रह दिसंबर को। तो मधुबन बेहद घर में कितनी आत्माएँ बाबा से मिलने पहुँची है ना। तो ये क्या है, बेहद का कुंभ है। आत्मा परमात्मा का मिलन बड़ा सुंदर सुहावना मिलन होता है, जिसका यादगार बाबा कहते भक्ति मार्ग में भक्त मनाते हैं। दूसरा पॉइंट है प्रश्न, तुम बच्चों में किस बात की बहुत बहुत सियानप चाहिए? सियानप माना समझदारी। तो कौन सी सियानप चाहिए? उत्तर में बाबा कहते ज्ञान की जो नाजुक बातें हैं उन्हें समझाने की बहुत सियानप चाहिए। युक्ति से ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग को सिद्ध करना है, है ना। बाबा कितनी सुंदर बात बता रहे हैं कि भक्ति मार्ग और ज्ञान मार्ग को उनके बीच में क्या अंतर है वो सिद्ध करना है, है ना। हम ये नहीं किसको कह सकते कि आप भक्ति मत करो, लेकिन अंतर स्पष्ट जरूर करना चाहिए। ऐसे समझाना है जैसे चूहा फूंक भी देता है और काट भी लेता है। माना समझाओ भी, अपनी बात कह भी दो और आगे वाले को फील भी ना हो। तो सर्विस की युक्तियां रचनी है। कुंभ मेले पर प्रदर्शनी लगाकर अनेक आत्माओं का कल्याण करना है। पति से पावन होने की युक्ति बतानी है। तो बाबा ने आज क्या सियानप समझाई बच्चों को? ज्ञान की नाजुक बातें हैं। क्यों? क्योंकि बाबा ने हमको नया ज्ञान दिया जो आज तक कहीं लिखा हुआ नहीं है ना। तो नई नई बातें हैं तो समझाने के लिए बाबा कहते बहुत सियानप चाहिए और बहुत युक्ति से समझाना है कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। तीसरा पॉइंट है, बाबा ने कहा कि पतित पावन कौन, ये समझाओ, है ना। जैसे कहते हैं पतित पावनी गंगा है या त्रिवेणी पतित पावनी है, और साथ ही साथ भगवान के लिए क्या बोलते हैं, हे पतित पावन आओ, है ना। तो बाबा कहते गंगाएं तो सदा ही हैं, वो तो यहाँ पर बहती रहती हैं, तो फिर पतित पावन परमात्मा को क्यों बुलाते हैं? तो बाबा कहते हैं उनकी बुद्धि में यह स्पष्ट करना है कि सबका गति सदगति दाता पतित पावन परमात्मा है। किसी गंगा के स्नान से या इस तरह से आत्मा पावन नहीं बनती है। सिर्फ बाबा की याद है, भगवान की याद है, उसी से हम पावन बनते हैं।
फिर चौथी बात में बाबा ने बड़ी सुंदर बात समझाई। बाबा कहते देखो श्रीनाथ के मंदिर में कितने माल बनाते हैं, माना वैरायटी। श्रीनाथ कृष्ण जी का ही मंदिर है और दूसरा है जगन्नाथपुरी, वो भी कृष्ण जी का ही मंदिर है, विष्णु जी का। तो दोनों ही ऑपोजिट वहाँ पर भोग लगता है। अब श्रीनाथ द्वारे में क्या है, वैरायटी देसी घी के भोग लगते हैं। तो बाबा कहते वो याद है कृष्ण जी के सतयुगी जीवन की। और दूसरी तरफ जगन्नाथपुरी में दिखाते हैं कि वहाँ भोग लगता है फीके चावल, उसमें घी भी नहीं डालते। तो माना वो यादगार है हमारे इस अंतिम जीवन की, कलयुगी जीवन की, जब आत्मा बिल्कुल ही क्या बन गई, खाली कंगाल हो गई। तो बाबा कहते देखो कितना ज़बरदस्त जो है कंट्रास्ट है जो तुम बच्चे समझा सकते हो। पांचवा पॉइंट है, इसमें बाबा ने समझाया कि मनुष्य कितना दान पुण्य करते हैं लेकिन वो एक जन्म के लिए फल मिलता उनको, लेकिन यहाँ तुम जो भी ईश्वर अर्थ दान पुण्य करते हो, माना ईश्वरीय अर्थ अर्पण करते हो, वो इक्कीस जन्मों के लिए तुम्हें उसका फल मिलता है। क्योंकि इस समय ईश्वर माना शिव बाबा डायरेक्ट आए हैं, तो डायरेक्ट की प्राप्ति बहुत ज़्यादा है। छठा पॉइंट बाबा ने श्रीमत को लेकर समझाया कि श्रीमत पर चलेंगे तो बेड़ा पार होगा, नहीं चलेंगे तो बेड़ा कैसे पार होगा, है ना। श्रीमत पर चलने से राजा ही मिलती है, और श्रीमत पर आखिर नहीं चलेंगे तो बाबा ने कहा ख़त्म ही हो जाएंगे, है ना। माना बाबा कहना नहीं मानेंगे तो क्या होगा, रावण ले जाएगा ना उठाकर। तो बाबा कह रहे हैं सजनिया साजन के साथ योग लगाएंगी तो बुद्धि का जो दीपक है वो जगा रहेगा, है ना। अगर योग नहीं लगाएंगे तो दीवा जो है वो बुझ जाएगा। इसलिए बाबा के साथ बुद्धि का योग हमेशा लगा रहे। और सातवां पॉइंट बाबा कहते याद के बारे में बाबा ने समझाया कि याद से आत्मा के पाप दग्ध होंगे, और याद एक वशीकरण मंत्र है जिससे मन वश रहता है, है ना। बाबा ने कहा इतना सुंदर मैंने तुमको तरीका बताया याद का कि घर गृहस्थ में रहते भी, देह के संबंधियों में रहते हुए भी उनसे बुद्धि निकाल के बाबा को जब याद करेंगे तो आपको बहुत बड़ी प्राप्ति होगी, बहुत बड़ी प्राप्ति के अधिकारी हो जाएंगे और सारी सजाएं वो भी ख़त्म हो जाएंगी। अगर देहधारियों को याद करते रहेंगे तो सज़ा भी खानी पड़ेगी और पद भी भ्रष्ट हो जाएगा। आठवीं बात बाबा ने बहुत ही सुंदर हमारा ध्यान खिंचवाया निरअहंकारी बनने पर। बाबा कहते निरअहंकारी बन, साइलेंस में रहे, कांटों को फूल बनाने की मेहनत करनी है।
है ना? निरंकारी बनना। जब आत्मा के अंदर ज्ञान भरता जाता है, उसको ओहदा मिल जाता है, पोजीशन मिल जाती है ना, दूसरे व्यक्ति अप्रिशिएट करते हैं ना, तो मैक्सिमम आत्मा को क्या होता है, उस बात का अहम आ जाता है, अहंकार आ जाता है। जो अहंकार उसके लिए बहुत ही बड़ा जहर का काम करता है। तो बाबा कहते नहीं, अहंकार में नहीं आना। तुम्हें क्या बनना, अंधों की लाठी बनना है, पावन बनना है और विचार सागर मंथन खूब करना है और देवमान को ख़त्म करते जाना है, क्योंकि हनुमान गणेश जो है वो तुम बच्चों का ही यादगार है ना। और नौवां पॉइंट वरदान, समर्थ संकल्पों द्वारा जमा का खाता बढ़ाने वाले होली हंस भव। बहुत सुंदर बाबा ने समझाया कि समर्थ संकल्प हमें चलाने हैं और अपना खाता जमा का हमें बढ़ाना है। बाबा समझाते जैसे जो हंस है कंकड़ और रतन को अलग कर देते हैं, ऐसे आप कौन हो? होली हंस, अर्थात समर्थ और व्यर्थ को परखने वाले, है ना। तो चेक करो अपने जीवन में, करते हैं हम ऐसा, व्यर्थ को देखा ये व्यर्थ है, उसको जीवन में बिल्कुल आने नहीं देना है। संकल्प व्यर्थ चलने नहीं चाहिए, है ना। बोल व्यर्थ निकलना नहीं चाहिए। जैसे हंस कभी कंकड़ को चुग नहीं सकते, अलग रख देते हैं और छोड़ देते हैं, ग्रहण नहीं करते। ऐसे क्या बनो, होली हंस, माना व्यर्थ को छोड़ दो और समर्थ को धारण कर दो। व्यर्थ तो बहुत समय सुना, द्वापर युग से क्या किया, यही किया ना, व्यर्थ सुना, व्यर्थ बोला, है ना, और परिणाम भी क्या निकला फिर, व्यर्थ परिणाम, माना सब कुछ गंवा दिया। अब गंवाना नहीं है, बाबा क्या डायरेक्शन दे रहे हैं, अब गंवाना नहीं है, जमा का खाता बढ़ाते जाना है। ये बाबा ने वरदान बहुत सुंदर दिया, विशेष याद रखेंगे पूरा दिन भर। ना व्यर्थ बोलना है, ना सोचना है और ना किसी के लिए व्यर्थ संकल्प भी चलाने हैं। स्लोगन है दसवां पॉइंट, स्वयं को ईश्वरीय मर्यादाओं के कंगन में बांध लो। वाह, कितनी सुंदर बात बोली। स्वयं को ईश्वरीय मर्यादाओं के कंगन में बांध लो तो सर्व बंधन समाप्त हो जाएंगे, है ना। ईश्वरीय जो मर्यादाएं हैं, तो बाबा कहते हैं मर्यादाओं में रहना ही बहुत बड़ा फायदा है। क्यों? क्योंकि जितना मर्यादाओं में रहेंगे उतना रावण के जाल से छूटते जाएंगे, बचते जाएंगे। अगर मर्यादा से बाहर गए तो रावण के अनेक ऐसे बंधन हैं जिसमें आत्मा बनती जाती, बनती जाती और भारी हो जाती, जो हम अभी देख रहे हैं ना, परिणाम हमारे सामने है। तो बाबा क्या करने आए? हमें छुड़ाने आए, हल्का करने आए। तो क्या सिखाई बाबा ने? बड़ी सुंदर सुंदर मर्यादाएं। तो मर्यादाओं में रह करके बस बाबा की यादों में पूरा संगम हमने बिताना है। ठीक है, ओम शांति।